Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 139 को आज हम कंप्लीट करेंगे। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, CTET का रिजल्ट जो है आउट हो चुका है। जिन बच्चों ने क्लियर कर लिया उनके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन हैं। जो बच्चे कुछ नंबरों से रह गए तो निराश ना हो, आप आने वाले TET exam की तैयारी में आप लग जाइएगा। ओके, तो यूपी में मोस्टली टीचर की वैकेंसी आने के सबसे ज़्यादा चांसेस है। उससे पहले आपका एक बार UPTET होना ही है, तो आप तैयारी में लग जाइए। बिल्कुल टाइम वेस्ट अपने बिल्कुल मत करिएगा। जिस भी सब्जेक्ट में आपका वीक है उस पोर्शन को आप कंप्लीट आज से ही करना स्टार्ट कर दीजिएगा। ओके, तो देखिए आज हम 139 को आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले 138 का वीडियो जो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। तो आपका क्या होता है, UPTET हो चाहे CTET हो, हर तरीके के जितने भी आपके TET exam होते हैं मोस्टली इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। और आपने एनालिसिस अभी किया होगा जो लोग देखे आए हुए। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्त देखो दोस्तों, क्वेश्चन आपका पूछा गया, हमने ये क्वेश्चन लिया आज का ज्योमेट्री से टॉपिक से, ठीक है। और कॉमन क्वेश्चन है आपका UPTET में मोस्टली आपसे पूछा जाता है। UPTET के अलावा टीजीटी पीजीटी में भी ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा भी गया है। तो क्वेश्चन आपका है, दिए गए चित्र में यदि एंगल ओ ए बी का मान 40 डिग्री है तब एंगल ए सी बी का मान आपको बताना है। जैसे कि मैंने बोला था UPTET 2016 में और टीजीटी पीजीटी में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये वाला एंगल आपको गिवन है और आपको बताना कौन सा एंगल है, ए सी बी, ऊपर वाला एंगल आपको बताना है, ठीक है। इस क्वेश्चन को करने से पहले पहले दो क्वेश्चन हम कर लेते हैं, जिससे कि आपका इसका जो कॉन्सेप्ट है वो आपका क्लियर यहाँ पे हो जाएगा। तो देखिए बढ़ते हैं उन्हीं क्वेश्चन की तरफ पहले। तो दो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, जैसे कि आपको जो सर्कल की जो प्रॉपर्टी है बिल्कुल अच्छी तरीके से आपको समझ यहाँ पे आ जाने वाली है। तो क्वेश्चन देखिए क्या है, तो दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है, सेंटर जो दे रखा है ओ दे रखा है आपको, एंगल ए सी बी चालीस दे रखा है, एंगल ए सी बी की जो वैल्यू वो चालीस डिग्री है, तो आपको एंगल ए ओ बी यानी कि सेंटर का एंगल आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। आप देखिए अपने माइंड में आप बैठा लीजिएगा, अगर आपसे सेंटर का एंगल पूछा जाता है और आपके सर्कल की बाउंड्री से टच होता हुआ एक एंगल आपको दे दिया जाता है, तो आपको वहाँ पे करना क्या है बच्चों, कुछ भी नहीं करना है स्टूडेंट्स, वहाँ पे डायरेक्टली आपको वहाँ मल्टीप्लाई कर देना, यानी कि एंगल आपसे क्या पूछा गया है, एंगल ए ओ बी आपसे पूछा गया है, जो सेंटर का जो एंगल होता है बाउंड्री वाले एंगल का डबल होता है, यानी कि टू मल्टीप्लाई फोर्टी डिग्री, यानी कि जो आपका यहाँ पे आंसर आएगा वो आएगा आपका 80 डिग्री, यानी कि इसका जो आंसर होगा सेंटर एंगल वो होगा 80 डिग्री, यानी कि जो आपका ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। एंड आई होप आपको यहाँ पे सब कुछ समझ आ गया होगा। अगर सेंटर का एंगल निकालना है बाउंड्री वाले एंगल का आप डबल कर दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन UPTET 2018 और REET में भी साथ साथ आपसे पूछा गया है, कॉमन क्वेश्चन है ये बच्चों। तो सेकंड क्वेश्चन आपका ये है, इसी पे डिपेंड क्वेश्चन है, दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र जो वो ओ है और एंगल ए ओ बी, यानी कि अब आपको सेंटर का एंगल यहाँ पे आपको गिवन है, तो सेंटर का एंगल दे रखा है और आपसे बाउंड्री का एंगल पूछा यानी कि ए सी बी आपसे पूछा है। सेम ऊपर अभी हमने क्या किया था वहाँ पे डिवाइड किया था, अब यहाँ पे हम सीधे सॉरी ऊपर हमने क्या किया था डिवाइड किया था, अब यहाँ पे हम मल्टीप्लाई कर देंगे एंगल ए सी V is equal to half of centre, centre का जो एंगल है उसका हाफ होता है, यानी कि 25 आपका यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि जो ऑप्शन है वो आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। एंड आई होप आपको दोनों ही यहाँ पे प्रॉपर्टी आपको समझ आ गई होंगी सर्कल को लेके। अगर बाउंड्री का एंगल गिवन है सेंटर वाला डबल हो जाता है, अगर सेंटर वाला दे रखा है तो उसका हाफ ना आपको ऊपर लिख देना होता है। तो ये सीधा सीधा सा कॉन्सेप्ट था, सिंपल सा। अब इसी कॉन्सेप्ट को हम अपनी मेन क्वेश्चन में जो अभी आपके थंबनेल पे लगा हुआ है उसको हम देखेंगे। अब देखो तो ये हमारा क्वेश्चन है जो थंबनेल पे था। क्वेश्चन में क्या था, एंगल ओ ए बी, यानी कि एंगल ओ ए बी आपको 40 दे रखा है और ए सी बी यानी कि आपको ये वाला एंगल आपको बताना। अभी हमने दोनों क्वेश्चन किए थे, हमें पता था अगर ये बाउंड्री का जो एंगल निकालना है उससे पहले हमें ये वाला एंगल फाइंड करना ही होगा, तभी हम ऊपर जा सकते हैं। अगर हमें ये वाला एंगल मिल जाएगा उसका हाफ ऊपर लिख देते हैं, जैसे अभी हमने स्टार्टिंग में दोनों क्वेश्चन बताए थे, ठीक है। अब जरा आप ध्यान से समझिए और बताइएगा, ओ से ए इस सर्कल के लिए क्या है, रेडियस है। ओ से ए क्या है, इस सर्कल के लिए रेडियस है। ओ से बी भी आपका क्या सर्कल के लिए रेडियस है, यानी कि आपकी जो अपोजिट साइड है वो आपकी यहाँ पे सेम हो गई। अपोजिट साइड क्या होगी आपकी सेम, यानी कि हम बोल सकते हैं O A is equal to O B. क्यों होंगी, क्योंकि O A is equal to A B होगा, because both are radius of four circle. इस सर्कल के लिए दोनों क्या है आपकी रेडियस है, तो अपोजिट साइड इक्वल हो गई। अगर किसी भी ट्रायंगल में अपोजिट साइड सेम होती है तो उसके अपोजिट एंगल भी तो इक्वल होते हैं, यानी कि ये वाला एंगल भी आपका 40 डिग्री होगा। अब हम जाएंगे इन ट्रायंगल ए ओ बी में, इस वाले ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए ओ बी में एंगल सम प्रॉपर्टी से तीनों एंगल का जो सम होता है वो आपका क्या होता है, 80 डिग्री, 180 डिग्री। दो एंगल हमें पता है, 40 plus 40 plus angle A O B, okay, is equal to 180 degree. हमने यहाँ पे एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी, किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल का जो सम होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। तो यहाँ से आप इजीली एंगल ए ओ बी आप यहाँ से निकाल सकते हो, यानी कि 180 माइनस का 80 डिग्री, 40 40 180, इसको लेफ्ट हैंड राइट हैंड पे लेके जाएंगे माइनस हो जाएगा, यानी कि एंगल ए ओ बी जो आपका आएगा वो आएगा 100 डिग्री। तो हमने सेंटर का एंगल यहाँ पे निकाल लिया बच्चों, कितना आ गया 100 डिग्री। अभी हमने ऊपर जो क्वेश्चन किए थे हमने आपको हमें प्रॉपर्टी अच्छी तरीके से समझाई थी। अगर हमें सेंटर का एंगल मिल जाता है, बाउंड्री का एंगल निकालना होता है, उसको हम हाफ कर देते हैं, यानी कि एंगल ए सी बी जो आपका निकल के आएगा वो 100 का हाफ होगा, ओके। तो डिवाइडेड बाई 2, यानी कि हम बोल सकते हैं इसका जो आंसर है वो 50 डिग्री, जो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये पेपर 2 में आपको वहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और मिल भी सकता है। तो एंड आई होप आपको ये आपको प्रॉपर्टीज, दोनों प्रॉपर्टी थी उस पर डिपेंड ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल समझ आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो स्टूडेंट प्लीज़ आप वीडियो को वापस से आप प्ले करके समझ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video. अपनी तैयारी में आप जुट जाइए, ओके।